नमस्कार students, I am Varsha Gupta, your SST teacher. Today we are discussing about some important questions. Chapter number 3, what is government? Our first question is list 5 ways in which you think the government affects your daily life. The government provides legal support to its citizen against any discrimination and injustice. Government अपने लोगों को लीगल सपोर्ट प्रोवाइड कराती है, अपने सिटीजन्स को लीगल सपोर्ट देती है, चाहे अगर उनके साथ किसी भी तरह का भेदभाव या इनजस्टिस होता है, डिस्क्रिमिनेशन किसी भी रूप में अगर किया जाता है या किसी भी तरह से उनके साथ इनजस्टिस अन्याय होता है तो गवर्नमेंट उन्हें लीगल सपोर्ट प्रोवाइड कराती है। It maintains peace and so keep society in order. वो अपनी सोसाइटी के अंदर पीस, शांति स्थापित करने की व्यवस्था करती है। इट कंट्रोल क्राइम. सोसाइटी में अगर किसी भी तरह का क्राइम हो रहा है, चाहे लूटपाट, चोरी, डकैती, मार काट, किसी भी तरह की कोई दुर्घटना होती है तो उसे कंट्रोल करने का काम गवर्नमेंट का होता है, जिससे कि हमारी सोसाइटी के अंदर शांति रहे और लोग ठीक ढंग से वहां पर रह सकें। And next point is it assist people to lead proper life. ये हमारे लोगों को प्रॉपर लाइफ सही तरीके से जीने की और शांति के साथ जीने के तरीके प्रोवाइड कराती है, जैसे कि है पानी की व्यवस्था, इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, ये सब गवर्नमेंट अपने सिटीजन्स को प्रोवाइड कराती है। Education facility, medical facility, etcetera etcetera. And the last point is in the event of natural calamities, the government provides all emergency assistance to the affects uh, people. जो भी नेचुरल कैलेमिटीज होती हैं uh, उन समय में गवर्नमेंट जो है अपने सिटीजन्स को इमरजेंसी प्रोवाइड कराती है और बहुत सारी फैसिलिटीज उनको देती है, जिससे कि वो नेचुरल कैलेमिटीज के अंदर जो प्रॉब्लम्स सिटीजन्स को, पीपल्स को फेस करनी पड़ रही है वो उसे निकल सकें और अपना रेगुलर डेवलपमेंट वो कर सकें। And our next question is what was suffrage movement? Suffrage movement क्या था? The movement of voting rights to women came to be known as suffrage movement. ये जो वुमेन्स को राइट्स दिलाने के लिए जो मूवमेंट चलाया गया था उसी को हम क्या बोलते हैं? सफरेज मूवमेंट कहते हैं। And the third question is why are democratic government called representative? In the democracy people elect their representative for a fixed time, fixed period. Democracy people क्या होते हैं? डेमोक्रेसी के अंदर जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो फिक्स पीरियड के लिए सेलेक्ट होते हैं। These representative make law and govern the people. ये क्या करते हैं कि लॉज बनाते हैं और पीपल को गवर्न करते हैं। Democracy is the rule of people. ये क्या है? रूल ऑफ पीपल है, लोगों का ही ये रूल है। That's why democratic government called representative. आज के वीडियो में स्टूडेंट्स इतना ही। इस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं अपनी नोटबुक के अंदर। जो कुछ भी आपको प्रॉब्लम आती है अपनी प्रॉब्लम क्लास के अंदर आप डिस्कस कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर पर्सनल नंबर पर आप अपनी प्रॉब्लम्स को सेंड कर सकते हैं। Thank you and have a nice day.